नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कुछ ऐसे पौधे हैं जो आप घर में लगाते हैं तो सकारात्मक ऊर्जा, पॉजिटिव एनर्जी लेकर आता है। लेकिन कुछ ऐसे भी पौधे हैं जो अपने साथ नकारात्मक ऊर्जाओं को लेकर आता है और घर में मुश्किलें बढ़ा देता है। तो चलिए आज हम जानते हैं विस्तार से वो कौन से पौधे हैं जो शुभ होते हैं, आपको घर में लगाना चाहिए। अगर है तो आप बड़े खुशनसीब हैं, लेकिन नहीं है तो कोशिश करें कि आप वो पौधा लगाएं।
तो चलिए जानते हैं विस्तार से। हल्दी का पौधा अगर घर में आप लगाएं तो नेगेटिव एनर्जी आती ही नहीं। इस पौधे को घर में गमले में जरूर लगाइए। घर में मिट्टी है तो वहाँ भी लगा सकते हैं। अनार का पौधा घर के मुख्य दरवाजे के सामने लगाएं। ये पौधा घर में लगाने से कर्ज कभी परेशान नहीं करता, घर में सुख समृद्धि आती है, स्वास्थ्य की मुश्किलें परेशान नहीं करती। अपराजिता, जिसको हम कृष्णकांता कहते हैं, इसका बेल जिसमें ब्लू कलर का पुष्प आता है, इसे लक्ष्मी का स्वरूप मानते हैं। और ऐसे घर में, जिस घर में इस ये पौधा होता है, आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है। नारियल का पेड़ जिसके घर में हो उसके घर में मान सम्मान दिन दूनी रात चौगुनी बढ़ता चला जाता है। बस ध्यान में ये रखना है कि आपके घर से ऊंचा ना हो जाए, ये फिर वास्तु दोष देगा। तुलसी का पौधा वैसे तो हिंदू धर्म में हर किसी के घर में होता है और ये लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, लेकिन जब भी तुलसी का पौधा लगाएं अपने घर में पूरब उत्तर दिशा में लगाएं, दक्षिण दिशा में भूल कर भी ना लगाएं, वरना फायदे की जगह नुकसान देगा और आपके जीवन में चारों दिशाओं से परेशानी आएगी। नीम का पौधा, देखिए नीम का पौधा होना वैसे तो ठीक होता है, लेकिन अगर आम का पौधा हो तो आम का पौधा आपके जीवन में परेशानियां लाता है, क्योंकि आपके बच्चे तरक्की नहीं कर पाते। इसलिए फल वाले पौधे तो भूल कर भी ना लगाएं। इस पेड़ के पास ऐसे पेड़ लगाएं जो शुभ हो, जैसे कि नारियल, नीम, अशोक, ये पौधे लगाएं। बेल वाले पौधे, लताओं वाले पौधे को बेल वाला पौधा कहते हैं, इसको आप मुख्य दरवाजे पर लगा सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि जो इसका बेल है वो आपके बाउंड्री वॉल से ज़्यादा ऊंचा ना जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और नीचे भी ना जाना चाहिए, यानी कि ऊपर की ओर चढ़ते हुए तो हो पर बहुत बड़ा ना हो जाए। अब देखिए यहाँ पर अशोक का पौधा अगर आपके घर में है तो आपके घर के बच्चों का बुद्धि तेज होगा, पैसा आता रहेगा। अशोक का वृक्ष जरूर लगाएं। और इसके साथ ही आंवले का पौधा घर में लगाने से बीमारियां नहीं आती है। दूसरी तरफ जो बरगद का, पीपल का पेड़ होता है, भले ही पवित्र पेड़ है लेकिन घर के आसपास ना हो तो अच्छा है, वरना वास्तु दोष पैदा करता है।
गेंदे का पौधा, जिस घर में गेंदा होता है उस घर का लोगों का बृहस्पति खुद ब खुद मजबूत हो जाता है और वैवाहिक जीवन सुखमय होता है, संतान सुख की प्राप्ति होती है, यानी गुरु से संबंधित हर कार्य बेहतर होने लगते हैं। कैक्टस बहुत लोग शौक से लगाते हैं, कांटे वाले पौधे हमेशा बुरा ही करता है क्योंकि इसको अच्छा नहीं माना जाता। और यहाँ तक कि बोनसाई प्लांट, जिसको हम बौना पौधा कहते हैं ना, नहीं लगाना चाहिए, आपकी तरक्की को रोक देगा, वंश वृद्धि नहीं होगी। तो घर के मुख्य दरवाजे पर सबसे अच्छा, घर के बाउंड्री वाल के बाहर, याद रखिए बाहर, सफ़ेद आंकड़े का पौधा खुद ब खुद उगाए या आप चाहें तो लगा भी सकते हैं। आपके घर के लोगों के ऊपर ना तो तंत्र क्रियाएं असर करेगी, ना जीवन में परेशानियां आएंगी, ना ही किसी तरह का कोई दुश्मनों का भय होगा। नहीं है तो जरूर लगाएं। फिलहाल आपसे विदा लेंगे।
जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव।